वेल्कम बैक दोस्तों आपका एक बार फिरसे स्वागत है हमारे वशी करण के इस यूट्यूब चैनल में आज मैं आपको बताने जा रही हूं कैसे आप किसी भी इस्त्री को या पुरुश को अपने वश में कर सकते हैं जी हां दोस्तों बहुत ही आसान उपाए है अगर आपकी जिन्दगी में आप किसी से इकतरफा महबबत करते हैं और आप चाहते हैं कि वो इस्तरी भी आप से उतनी ही महबबत करने लग जाए जितनी आप उससे करते हैं तो दोस्तों हमारा ये विडियो आपके लिए है आज के स्टरी ये किसी लड़की को या पुराने प्रेमी को अपने प्यार में बांग सकते हैं अगर आप किसी से सची महबबत करते हैं तो ही आपको ये उपाए करना है क्योंकि ये बहुत ही सादा चमतकारी उपाए है इस उपाए के जरी तुरंट आपका काम हो जाता है मात्र कुछ घंडों के अंदर भी इस वशीकरण के उपाए को मुहिनी वशीकरण भी कहा जाता है जी हाँ दोस्तों बिल्कुल सही सुना अपने मुहनी वशीकरण जो की बहुत सालों से लोग इस्तमाल कर रहे हैं किसी को भी अपने वश में करने के लिए और भी वशीकरण का मतलब कई बार लोग बहुत गलत सोच लेते हैं होनोे लगता है कि कोई डेगेटिव क्रिया है और कोई नकारात्मक विद्धया है जिससे की कुछ नुकसान होगा लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है सब मोहन विद्या होती है उसी तरह से मोहनी वशिकर विद्या भी होती है जिसमें आप अपनी इच्छा शक्ती से और सही मंतरों के द्वारा किसी को भी अपनी जिंदगी में आकर्शित कर सकते हैं और उसे अपना दीवाना बना सकते हैं इसके लिए दोस्तों क्या आपको इस्तामाल करना होगा? वो मैं आज आपको बताती हूं, आपको सिर्फ डो लह्सुन की कलियां इस तरह से लेनी होगी और इसके अलावा आपको एक काला धागा चाहिए होगा, आप इस तरह से मोटा धागा भी ले सकते है, या फिर पतला जो लिखना है ओम, एक लसन के उपर आपको इस तरह से ओम लिखना है और उसके बाद ओम वाले लसन पर आपको अपनी प्रेमिका का नाम लिखना है, आपकी प्रेमिका का नाम जो भी हो आप उसे इस तरह से उस पर लिख दीजे, मैं यहां पर पूजा लिख रही हूँ, एक लसन पर आपको इस तरह से लिख देना है दूसरे लसन पर आपको बनाना है एक स्वास्तिक का चिन्म इस तरह से यह आप देख सकते हैं और उसके बाद आपको लिखना है अपना नाम मैंने लड़के का नाम यहाँ पर नवीन लिखा है इस तरह से आप लिख लीजे अब दोस्तों ये दोनों लसन आपको अभी मंत्रित करने होंगे, जी हाँ, एक मंत्र के द्वारा आप इन दोनों लसन को अभी मंत्रित कर लीजिए, और उसके बाद आपको इन दोनों लसन को आपस में बांधना है, भागे की सहायता से आपको इनको आपस में लपेट कर बांधना है, तो इ संदर की तरफ इसमें नाम दोनों नाम एक साथ मिज़नाए अब आप धागे की सहायता से इसे अच्छे से लपेट दीजिए और जब तक आप इसे लपेटते रहेंगे उपनी देर आपको उस मंत्र का उचारण करना होगा करीब आपको जो धागा लेना है वो लेना है सवा द दोस्तों यह बहुत ही जादा प्रचंड वशीकरण है जो मैं आपको बता रहे हूं मोनी वशीकरण हमेशा वश में करने के लिए किया जाता है इसका उप्योग आप सिर्फ तभी करें जब आप सामने वाले इंसान को बहुत जादा प्यार करते हूं और आप चाहते हूं कि आपके जिन्दधी में हमेशा हमेशा के लिए आजाए इस तरह से लसन को आपको धागे में पूरी तरह से लपेट देना है अगर आप पतला धागा इसकेमाल करेंगे तो शायद वो इस तरह से नहीं पूरा कवर करेंगा अब आपको क्या करना है इस लसन को आपको ले जान के बाद ही उस लड़की का आपके पास कॉल आएगा या फिर वो आपके घर पे ही खुद आ जाएगी और आपसे मिलने के लिए वो तड़प उठेगी आपसे मिलने का समय मांगेगी तो इस तरह से आप इस उपाय को पीजिए इसमें जो मंत्र इस्तमाल किया जाने वाला है व तो दोस्तों आज का ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्मिवाद मिलते हैं अगले वीडियो में